नमस्कार आपके सदन जन सदन में आपका स्वागत है मैं हूँ राजीव रावत और आज आपके सदन में मारे मेमान है वाइद नसीम जी जो राजनुतिक समिक्षक है वरिष्ट पत्रकार है आपका स्वागत है और हर्श चहल जी है प्रवक्ता है भारतिय किसान यूनियन के आपका भी स्वागत है किस आंदोलन अब तक दिखराता पंजाब का हर्याना पे अटका वा था कैसे हर्याना में आए और उसके बाद दिल्ली पहुचे लेकिन इन सब के बीच आज तस्वीर कुछ अलग थी क्योंकि इस आंदोलन को पंजाब और हर्याना से हटकर आज उत्तर किसान यूनियन के प्रवक्ता, नेता, राकेश्टिकैत, नरेश्टिकैत भी जा है मुझा फनगर में डटे रहे और तस्वीर यह है कि अगले कुस दिनों में जैसी गोष्णा बाद किसान यूनियन ने की है हरी दौर से लेकर नौएडा तक सड़के एक कोने किसानों के ट् भारते किस किसान यूनियन की अगवाई में S.K.M. की, संयुक्त किसान मूर्चे की, ये भी का जा रहा है कि तकरीबन देश के 500 संगटन इसमें प्रतिबाग करेंगे और आगे का फैसला करेंगे कि दिल्ली कूछ कब और कैसे किया जाए और संबब ये भी है कि कल की बेटक क के बाद 23 तारिक को दिल्ली कूछ होगा क्योंकि कुछ रास्ते हरियाना के रास्ते बंद की हैं लेकिन बाकी राज्य आप इसमें भागिदारी कर रहे हैं तो यह आंदोलन और बड़ा होता जा रहा है पहले आपके पास आना चाहूंगा चाहल साप आप इस आंदोलन में यह सांदोलन में उनके उनकी सानों के साथ हैं जो लोग पांच पांच सो साथ साथ सो किलो मेटर से पंजाब के दूर अलग-अलग कोनों से आये थे परंतु एक चीज थोड़ी सी इसमें क्या था जो कॉल दी गई थी वह सकेम की नहीं थी जी जी वह सकेम एराजनी तिक की कोल थी एसकेम की कोल 14 मार्च की दिल्ली जाने की है और उसमें हम लोग जाएंगे जी जी भारते किसानी नंगी 17 तारिक को मासिक पंचात हुई थी सिसोली में उसमें टिकेज साब ने निर्ने लिया कि पूरे प्रदेश वर में जिला मुख्यालव पर आज प्रदशन होगा 21 वरवरी को सब चीज का रिजल्ट आप सभी लोगों के सामने हैं आप देख सकते ने हैं कितनी मजबूती से किसान अंदोलनित किसानों के साथ है। उत्तर परदेश वर्देश का किसान बी इसकी क कूदगी या है। कूद किया है लेकिन आप भी आप तयारी करेंगे और आपके लिए भी बैरिकेटिंग लगा दी जाएगी, कटिले तार, कीले, तो आप भी कुछ ऐसी तयारी करेंगे जैसे पंजाब के किसानों ने आज की, JCB, और यह मशीन दिख भी रही है, हवी मशीन, देखिये अपना- काम करेंगे हमारा काम अंदोलन करना है अच्छा यह बतलाईएगा कि एक किसान के मृत्यों की खबर आ जाई हालंकि पुलिस ने उस बात को अफवा का आपके पास क्या सूचना है क्या मृत्यू हुई है इसमें थोड़ा सा जो है अफवाओं का दोर है जो लोग अंदोलनित ह है उनकी जो पोस्ट आती है एक तो माँ पर नैट बंद है नैट सरकार ने बंद कर दिया है तो एक्च्छ रिपोर्ट तो महां से नहीं आ पाती किसी न्यूज चैनल कुछ न्यूज चैनल दिखा देते हो वहाँ पर एक मृत्य हुई है कुछ लोग भी बोल रहे हैं जो गायल है कुछ पुलिस वाले भी गायल है लेगे टकराओ होगा तो गायल तो होगे लेकिन इस सब के बीच अबारते किसान यूनन तो आई यह साथ में आज वकील भी उत्रे इस आंदोलन के समर्थन में पंजाब के कोर्ट में जो हैं हाई कोर्ट में जनित याचिका दैर की ग यह मामलाब कोट में चिलागया वहीद जी टोटल जो प्रगती आप देख रहे हैं इस आंदोलन में आज एक नया मोड लिए आए आ। को क्या लग रहा है कलता के अंदोलन एक रज्यक कासा अंदोलन प्रतीत हो रहा था या दिखाया जा रहा था लेकिन अब यह शंका दूर हो गई पिसी आरोके करें तो मैं अपनी बात को कम लेगी और एक बात में यहां बहुत वाज़े करना चाहता हूं असल में क्या है कि कुछ लोग एसी कमरों में बैट के या मंत्रालों के टैग लेके भारतिये किसानों को अब उनके सिर्फ कपड़े या पहनावे से उनको अकल के पहरे में थोड़ा कम समझते हैं जबके यह नहीं जानते कि सिर्फ ऐसी कमरों में बैट के आप हिंदुस्तान को नहीं समझ जकते हैं हिंदुस्तान की जमीनी हकीकत को नहीं समझ जकते हैं भारत का जो बुजर्ग है जो गाहों में रहता है जो ठेट भाशा भी बोलता है व हम इनके साथ रोजी हुटते बैठते हैं बात करते हैं इनकी अकल का दायरा हमको पता कितना होता है यहाँ जो परपोजल किसानों को दिया गया था कि हम इस पर MSP दे सकते हैं क्या थी दलहन अगर आप देखें दलहन और तेल की अगर तिलन और दलहन की आप बात करें MSP देने की तो यह जुन-जुना जो पकड़ाने की कोशिश की जा रही थी सरकार ने पिछले साल 2022 में भी 2023 में भी दलहन का इंपोर्ट किया है यानि जो तुम विदेशों से इंपोर्ट कर रहे हो अगर फार्मर उसको यहाँ पर उगाएगा तो आप उस पर MSP दे सकते हैं क्योंकि आपको इंपोर्ट करना पड़ रहा है मगर जो फार्मर का प्रोड़क्ट जो उसके खेत में ज्यादा उगता है जो बीमारियों से भी महफूज रहता है जिसकी शोर्टेज है मार्क्वीट में उसको एक्सपोर्ट के रास्ते अपनी कोलना चाते क्योंकि अगर एक्सपोर्ट के रास्ते खुलेंगे तो देश के जो है कि फार्मर के प्रोड़क्ट के ये रेट हाइगे आई होंगे तो फिर उन गोडामों में कैसे भरा जाएगा जिन में में इस्टोरेज करके की जाती है और आम कंजूमर को महंगा दिया जाता है किसां का जो माल है वो सश्ता खरीद हे तो यह जो सुटवेशन कारणों से किसी वज़े से अंदोलंग से जुड़े ना जुड़े मगर हर किसान को अपनी इस्तिती का पता है कर्जों की इस्तिती में अगर आपको एक सबूत दूना माप करना उतर परदेश की बात कर लेता हूँ बाकी छोड़िएगा मैं संत कभीर नगर के डाटे को ऐसे ही अपने डॉक्टर साब से जो माप जो है वो उसकी प्लानिंग कर रहे थे तो प्लानिंग करते करते उनके सामने जो जो चीज आई एक डिस्टिक का बैंकर्स का जो कर किसानों की उपर है वो अर्पोर उपे में हैं यानि उतनी कि उनकी लैंड कोस्त नहीं करती है जितने का उन पर करजा हो चुका है क्या अगर इनकों एमस्पी नहीं दी जाएगी ग्रो नहीं किया जाएगा फार्मर को तो बैंकों के जरीए क्या इस देश के किसानों की जमी चाहती है ये सरकार के दोस्त बड़ी सीधी बात है राजीम जी चुनिएगा सरकार चतुराइभ कर रही है किसान जानता ही को नहीं ठीक किसान से पूछलेते ना यह चीयर पत्रकार हैं और अंतरब्रदेश के ही मुल्यवासी है जो वह कहा रहे सच्र Jeremy 인सीय और आप क्या समझ पा रहे हैं यह हम को क्या समझा पा रहे हैं देश को कि यह MSP है क्या, और यह MSP, अब वस्ते कुछ तेना क्यों नहीं क्या रही है? आपको क्या लगता है? देढ़े टिकेट सांब भी कई बार बोल चुक है, सरकार B.J.P की है ही नहीं व्य जेह होती तो एक किसानों के बीच में जाके बात करते हैं वो समय भी था जब देश में किसान अंदोलन ये तो है नहीं कि अभी दो चार साल से होने लगे किसान अंदोलन जिस दिन से देश किसान अंदोलन जब देश गुलाम था तब भी किसान अंदोलन करते थे देश को आजाद कराने में किसानों का सबसे बड़ रोल है और आज उसी किसान को अपनी राजदानी में दिल्ली अपनी देश की राजदानी में अपनी बात रखने आने के लिए भाई किसान इतना बड़ा रिस्क क्यों लेता है दस दस लाके ट्रैक्टर अपने बच्चों को अपने घर परिवार को छोड़के सड़कों पर होत है देश के प्रदान मंतरी ने कहा था कि हम वाफ़ी चाहते हैं कुछ लोग नहीं समझ पाए उन्होंने कहा था कि मस्पी की गारंटी देंगे उन्होंने कहा था कि हम जो मुकदमे हुए किसान आंदो लोगे सब वापस होंगे आज तक कुछ नहीं हुआ जो घो किसान जिद का दरजा प्राप्त होगा और उनके नोक्रिया मिलेंगी उनको कुछ पैसा मिलेगा कुछ नहीं हुआ तो सरकार वादा किलाफ करती है तभी किसान परेशान होके सड़कों पर आता है अपना काम चोड़ने में किसान को बहुत दुक होता है क्योंकि किसान जमीन को अपनी मा के वराबर का दरजा देता है इसलिए दुख भी होता है कि हम अपनी जमीन को अपने घर परिवार को छोड़के सड़कों पर आना पड़ता है किसको अच्छा नहीं लगता है यह सीमेलेट ना किसको अच्छा नहीं लगता अपने घर में रहना किसको सब्सक्राइब देख लिए एक समय ऐसा आता है जब किसान की फसल आती है तो किसान उसको सड़के उपर बखेरता हुआ नहीं तो यह कौन लोग है जो आप से इस से जादा खुल के क्या बताएगी बड़े व्यापारी बड़े गोदाम नहीं नहीं हम तो बता रहे हैं अडानी अंबानी इनके बड़े बड़े गोदाम जो देस में बनादी है सरकार ने किसी कानून लाने से पहले ही किसकी तैयारी हो चुकी इस सेव के किसान का अपनी फसल का समयात आता है आप अपने बजार में जा के देखते है तो आपको सेव कभी भी 80 रूपे या 90 रूपे किलो से कम नहीं मिलेगा कितने भी और जब किसान फसल बेशता है तो उसको 12 रूपे 11 रूपे 13 रूपे इसका रेट मिलता है वो जो इतना बड़ा डिफरेंस है वो कहां जाता है किन लोगों के पास जा रहा सरकार इस चीज को छुपाना चाहत है सरकार क्यों वो नहीं करती दिखाती ही वह इन लोगों की इतने किया मैं आप पास आ रहे है जी वाई जी और जब जिस अस्टी रूपे किलो का यह जिब कर रहे थे आप जिस शेर में मैं हूँ दो सो रूपे किलो वही सेव है जी बोलिए लेकिए मैं वही समझाना चाह राजीव जी आप समझे बात को मैं उनकी अपने किसान भाई की बात को ही थोड़ा सा आगे बढ़ाने की बात कर रहा हूं मेरे रिपोर्टर मुदसर पर कश्मीर शिरीनगर में जो गुलमर्क का एरिया है वहाँ पर उनके सेव के बागाता है पिछली बार जब सेव बिक र बताया है वो किसान अपनी हर फसल पर जो है उसे इंकलूड कर ले तो मैंने ये बताया कि कुछ धूर्त वियॉपारी जो इस देश के इनसानों का खुन चूसना चाहते हैं उन लोगों ने विदेशों से इंपोर्ट किया है वो इंपोर्ट करने की डिस्ट मेरे पास है कि ब जाता है कि लागत से भी नीजे चला जाता है तो यानि एकसस मार्कीट में कर दिया गया मैंने कहा एक बात याद रखना अगर अगले दो साल तक आप लोगों के सेव को खड़े में भी आपको फैकना पड़े तो भी इनको अपने बागों को कमपनियों को लीज पर मत देना क्योंकि ये सेव मंदा साजिशन करवाया जा रहा है ताकि आप लोगों का माल रूटा जा सके आपके 30 साल के अग्रिमेंट किये जा सके फिर तुम अपनी बागों में सिर्फ फल तोड़ने वाले रह जाओगे उनकी पेटियां पैक करने वाले रह जाओगे ये लोग तुम वियापारी का है बड़े बड़े चंदे जो है ना किसान सिर्फ बोड देता है और वियापारी चंदे देता है वो एलेक्ट्रोनिक बोड देता है आप उनकी बातों को कैसे टाला जा सकता है उनके फाइदों के लिए काम किया जाता है किसानों के करज को माफ नहीं किया जा है कि सिर्फ 15 से 20 प्रतिशत लोग जो पूरे देश को एकटा कर सके पैसा उनके पास होना चाहिए और बाकि सब दास और मजदूर तक रहने चाहिए हैंड तो माउथ अगर वो खुशाल होंगे तो तुम्हारी सताओं को पल्टेंगे तुमसे सवाब के ही मांगेंगे तुमसे सवाल करेंगे उनको सवाल करने की हैसियत में ही न छोड़ो तो यह सिधान्त जो पच्ची मी जगत चाहता था वो लागू हो रहा है और सिधान्त का एक साथ मंडी में आता है तो उसको एक साथ सप्लाई न किया जाए बलके सरकार बैंक दे क्रोप का जिसमें उनका स्टोरेज हो जाए उसके एवज उनको पैसा मिले के बैंक में उनका माल रखा है वो जब रेट आएगा तब बेचेगा मगर उसको अपनी फसल के लिए बैं इने खोच लेंगे ठीक है हर्शेल जी अभी MSP कितनी फसलों का मिल रहा है और आप कितनों कितनों पर मांग कर रहे हैं कि कभी तो यह दलनों पर मिल रहा है जी हम यह कह रहे हैं हम यह भी नहीं कहते क्योंकि कुछ लोग जैसे अभी 5-6 दिन पहले चला था कि इन्होंने कहा है उसे दे दो कि क्योंकि समय समय पे अलग-अलग फसलों का इंपोर्ट करती है सरकार जो चीज हमारे देश में अन उगाते हैं अब किसान उगाता है कम से कम उस पे तो MSP दे जो बहुत आयत में है जो लोग है अब हमारे उत्तर भारत में आप यह देख लिए चार-पांच च्छे पसल होंगी साथ होंगी दस होंगी अभी जो यह CACP होता है जो सिफारिस करता है कि कि कितना दाम होगा MSP जिसमें मेंबर होते हैं अद्यक्ष होता है क्या किसान के प्रतिनी दीवी मेंबर है आप लोगों किसमें देखिए कुछ नहीं है सब सिस्टम इन्होंने गोल मोल करके सब सरकार के हिसाब का है कौन से किसान है कौन से किसान नेता है जो इस कमेटी में है हमें तो वहीं नहीं दिखाई देखते कि इन्होंने अंदोर्ण के समय भी एक कमेटी बनाई थी अच्छा यह बताईए अभी जो MSP गोशित है क्या यह C2 प्लस 50 है कौस कि तो लागू नहीं किया किसी चीज में C2 प्लस 50 अगर यह कर दें तो किसान की समस्य कतम हो जाए अगर C2 प्लस 50 सौमी नातन जी की जो रिपोर्ट है उसके अनुसार यह कर दे तो किसान को अपनी फसल का दाम इतना अच्छा मिलने ले किसान क्यती क्यों चोड़ेगा आज देश में आप देश यह देखिए देश का जो युवा किसान वो केती की तरफ जाना ही नहीं चाहता अच्छा C2 प्लस 50 कर भी देंगे तो आपका समस्य स्वाल हो जाएगी जो स्वामी नातन जी ने रिपोर्ट दी थी उसके हिसाब से अगर वो लगए तो किसान की कम सखम जो लागात आती है उसके अब सब भाव तो मिलने लगे लेकिन उसमें गारंटी तो नहीं है ना कि खरीदेंगे अभी तो यह नीती है माल सड़ कर दिया सरकार तो नहीं लेगी उसके बाद ना फिर इसलिए तो मांग रहे है इसलिए तो ruhaild लोग тяжते इसलिएह ङूरू है हैं आप इनकी भरते किसान यूनियन और अब इनका इंडर्जल स्केल जो इनका पूरा सर्ड़टन है एसकेम आप देश में या खास तर पर उत्तर बिदेश के हरित बेल्ट में आप भी वहीं से आते हैं इनकी तागत इनकी छमता कितनी मानते हैं क्योंकि चुनाव का मौसम हैं और चुनाव के मौसम में अक्सर तागत दे के फैसले होते हैं जबी जमीन पेन की तागत ज्यादा दिखेगी तो सरकार को भी चुक्टना पड़ेगा एक बहुत बड़ी एक करवा सच बोलूँगा उसे आपको जो है मेरे ख्याल से जो है उसे आज आज तक शाद बहुत अच्छे से डिस्क्राइब नहीं किया गया मुझे करना पड़ेगा देखे किसान अगर हम यूपी में एस अंगठन की बात करें या किसान यूनिन की बात करें बाक्यों की जितने किसान यूनिन यहां पर हैं उतर परदेश में उनकी अगर में बात करता हूँ तो यहां पर यह है किसमें मुस्लिम से हर जाती धर्म के लोग जो हैं इसमें किसान हैं मगर ज़्यादा तर इस आंदोलन को जाट आंदोलन मान लिया जाता है जब पच्चिमी उतर परदेश में किसान अंदोलन कोई प्रोडेस करता है तो उसको माना जाता है कि ये किसानों का नहीं चाटों का अंदोलन है। कार ने इस कार का यूज किया है और इसका यूज जो है आपको देखने को मिलेगा जमीनी तोर पर यहां जब इस बार आंदोलन किसानों का होगा किसान जरूर जुडेंगे चाहेंगे मगर कुछ किसान भी इसमें से बैक आउट भी करेंगे क्योंकि जो एक हवा बना रखी है यह साथ सच भी हो तो यह हवा जो है वो यह कहें कि चोदरी जैन सिंग बीजेपी में जाने वाले तो इसका मतलब यह मान लिया जाता है यहां पर जबके मेरे ख्याल से अगर जाट भाईयों के परतिशत को मानूं तो वो 15-20 परतिशत फार्मिंग होगी उनकी बाकी सब होगी होगी है यह उनकी उफ्म्हार इनकी तुल्जा हुआ है इतना सीधा नहीं है जितना आप मान रहे हैं यह कम से कम यह बाद इस पर किसीर डिसकस्ट नहीं किया मैं आज पहली बार को और किसानों को हमारी जरुवर्त नहीं है, हमें किसानों की जरुवर्त है क्योंकि भारत की Gunun GDP का 20% गाहों से पैदा जो होता है, वो 80% जो GDP को run करता लो गाहों का पैसा ही करता है, तो यहां यह बहुत-बहुत patch initiative मसला है मगर क्रोनी कैपिटलिजम जो हमने इंपोर्ट किया है अमरीका से बिर्टन से जो हमने कलोनी में रहे थे वो कलोनियन एरा का जो हम अडॉप्ट करके हैं पस्ची मी बुखार में हम लोग चले जा रहे हैं वो उसके जरीए हमें दास बनाना जरूरी है और यह जो दास अभी शुरू हुई है ना जो दास बनाने का करपर करिया इसको जी कि वर्टके बनाय के मुझे पता है जमीनों की आऑधी बनाकर आगे क्या खेल होनेवाला है मुझे और किसानों को कि में नहीं बता कव़िए अब इनको पता चले गा کہ तुम्हारा युंग रहें है चाहता हूं कल की बैटक में कितने संगठन सामिल हो रहे हैं देश बड़ से करीब 500 किसान संगठन रहेंगे और यह 500 किसान संगठन का मतलब पंजाब और आज 100 यूपी जुड़ गया आव इस 500 संगठन का मतलब किस-किस राज्य में यांदुलन जो फैल जाएगा तो देगे जो फैले भी मीडिया ने दिखाया ना मीडिया क्या दिखाती है चोड़िए उस 500 की तागत का मतलब क्या हुआ यह अंदुलन देश बरका हो जाएका कर्शा मैं बताता हूं घूर ने दिखाया जो सच्चाई है वह वास्तविक्ता आपको भी पता है मीडिया दिखाती है प अगर नेख़ा पर 22 करनाथ के संगेत जुड़ेंगे और इस बार भी आगर अंदोलन होगो और आसकेंब की कोल होगी तो डिश्बर के किसां-संगटन जुड़ेंगे और दिश्बर के किसां संगटन एक अपने लीडरशिफ जैसे पहले 40 लीडुके किसान लीडर होगी, एक लीडर्शिप के नेतरत में ये टोटल मुवमेंट चला था, बढ़िया तेरा महीने का अंदुलन एक दुनिया को एक बड़ा मेसिज गया था कि किसान अपना हग लड़के भी लेना जानते हैं, तो उसी हिसाब से जैसे भी होगा, कल आप सभी को पता होगा, सब फैसला जो भी होगा, इस केम का आप सभी के बीच में होगा, ये तो इंतजार करते हैं, वाई जी बहुत शुक्रि ये हो सकता है, आज रात एक बार फिर से बात्चीत हो, लेकिन ये भी बात्चीत नहीं होती, तो ये पंजाब का नहीं, अब ये देश का अंदुलन हो गया है, भारत के किसानों का अंदुलन हो गया है, इसलिए ये कई रंद दिखा सकता है, कई गुल खिला सकता है, दीजे वे जार नमस्कार